नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है, मेरा नाम है Dr. महीपाल सिंगराथोड और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चल्चा करूँगा कंदहार प्लेन हाईजाक के बारे में 1999 में भारतिय एरलाइन्स के एक हवाई जाहाज को हाईजाक करके कंदहार जो अफगानिस्तान में स्थित है, वहाँ ले जाया गया था और आज इस घटना के बारे में मैं आपके साथ चल्चा क्यों कर रहा हूँ क्योंकि अफगानिस्तान में अब फिर से 20 साल बात तालिबान का कंट्रोल है और जो परिस्तितियां 1990s में थी, कुछ हद तक वही वापस लोट आई है तो एक आतंगवादी संगठन के द्वारा जब किसी देश पर शासन किया जाता है तो वो कैसे उस देश के लिए ही नहीं, बलकि पूरी दुनिया के लिए एक security threat है उसका एक जीता जाकता example है, कंदार hijack incident तो इसी को हम discuss करेंगे, और मेरा लक्षे यहाँ पर यह है कि भारत के इतिहास के बारे में एक important chapter में आपको बताऊं और साथ ही साथ हम ये भी जाने कि कैसे, जो history से सीखते नहीं है वो अकसर history में हुई गलतियों को फिर से धोरा देते हैं तो देखे, भारत के Taliban के साथ ना तो तब कोई diplomatic relations थे और ना अभी है as of right now जब ये lecture में बना रहा हूँ, तब तक भारत सरकार का कोई Taliban के साथ diplomatic relation नहीं है and I am 100% sure की होने वाला भी नहीं है anyways, आगे बढ़े उससे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि unacademy app पर आप मुझे इस ID पर ज़रूर follow कीजे और इस lecture का PDF आपको Pathfinder के Telegram चैनल पर मिल जाएगा जिसका link नीचे पहले comment में दिया गया है अब 99 में भारत की परिस्थितियां क्या थी जरा उसके बारे में जान लो देखो अटल विहारी वाजपाई उस समय देश के प्रदान मंत्री थे 98 में उनकी सरकार बनी थी लेकिन 13 महीने बाद उस सरकार गिर गई थी और 99 में September-October के महीने में ही चुनाव हुए थे यानि कि जब ये plane hijack किया गया था December 1999 में उस समय अटल विहारी वाजपाई जी की जो सरकार है वो किवल दो महीने धाई महीने पुरानी थी So it was not a very stable government जो बहुत लंबे समय से चल रही है हाँ उनके पास majority थी NDA was the ruling majority government लेकिन BJP जो की main coalition partner है उसके पास absolute majority नहीं थी जैसा कि इस समय 2014 और 2019 के elections में देखा गया है तो अटल विहारी वाजपाई एक coalition government चला रहे थे देश के प्रदान मंत्री थे एक और बात याद रखेगा कि उसी साल गर्मियों में कारगिल युद्ध लड़ा गया था जुलाई 1999 में युद्ध समापत होता है पाकिस्तान उस युद्ध में हार गया था और पूरे 90 के दशक में कारगिल में, not कारगिल, कश्मीर में insurgency चल रही थी रास्ते में पांच आतंगवादी जो पैसेंजर के रूप में बैठे थे, वो अपनी सीट से खड़े होते हैं, उनके हातों में चाकू था तो ये हाईजाकिंग का जो पूरा घटना कराम है, लगबग 7 दिन तक चला था, कई जगे इस प्लेन को लैंड कराया गया, फाइनली ये होस्टेज क्राइस 31 डिसंबर को, यानि की 1999 के आखरी दिन, मिलेनियम के आखरी दिन, खत्म होता है इस हवाई जाज में कुल 180 से भी जादा यात्री और क्रू मेंबर्स थे, जिनमें से बाद में 5 तो आतंगवादी ही निकले, तो ये हवाई जाज जब टेक आफ करता है काटमांडू से, तो इसका फ्यूल उतना ही था उसमें जितना न्यू डेली के लिए सफिशेंट होता ह है, तो ये कोई बहुत लंबी यात्रा नहीं है, अगर आप मैप पर देखोगे, मतलब फ्लाइट्स के अनुसार ये कोई बहुत लंबा डिस्टिंस नहीं है, तो इसमें इतना ही फ्यूल था था थोड़ा सा एक्स्ट्रा फ्यूल रखते थे, तो ये मैक्सिम्म पाकिस्तान प्लेन को लैंड करने की परमिशन नहीं दे, इन्होंने मना कर दिया कि यहाँ पर प्लेन लैंड नहीं होगा, और क्यूंके फ्यूल खत्म होने वाला था, तो इसको तुरंट घुमाया गया अमरिटसर की तरफ, अब अगर आप मैप में देखोगे, तो लाहोर और अमरिटस important नहीं है आपके लिए, लेकिन बस एक response के बारे में मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, बाद में जब यह details बाहर आई थी, तो भारत सरकार के delayed response की बहुत आलोचना हुई थी, चार बच के 40 मिनिट पर, इस IC 814 के pilot ने भारतिय air traffic controllers को यह जानकारी दे दी थी, कि plane hijack हो चु जब यह plane Lahore में land करने की कोशिश करता है, उस समय भारतिय दूतावास की तरफ से पाकिस्तान सरकार को request करी गई, कि please plane को land करने दो, नहीं तो इसका fuel खतम हो जाएगा, और यह crash कर सकता है, लेकिन पाकिस्तान सरकार ने इसे मना कर दिया, क्योंकि पाकिस्तान को लगा था कि फिर दुनिया भर में यही मलब पाकिस्तान की बेज़ती हो जाएगी, कि हवाईजास हमने हाईजाक करवाया, देखो हाईजाकर्स इसको यह लहोर लेकर आ गए, तो यह पाकिस्तान गवर्मेंट की उस समय सोच थी, 644 के आसपास यह अमरित सर की तरफ वापिस आ गया हवा हम मारना शुरू कर देंगे, in fact, 4-5 पैसेंजर्स को उन्होंने बिल्कुल खिड़की के पास लाकर और एकदम knife point पर रखा भी था, कि अगर refueling में delay होता है, तो हम एक एक करके पैसेंजर्स को मारना शुरू कर देंगे, अब भारती authorities के सामने बहुत ही मुश्किल रास्ते पहला कि commandos को या फिर special forces को भेज कर यहां पर आतंगवादियों को मार गिराया जाए, लेकिन उसके अंदर यह पूरा खत्रा बना हुआ था कि civilians की जान जा सकते है, क्योंकि of course आतंगवादी उन यात्रियों को shield के रूप में इस्तेमाल करते हैं, उनको आगे कर देते, तो passengers क जान जाना यहां पर अल्मूस्त तैथा, दूसरा option है था कि plane में fuel भर दो, और जैसा आतंगवादी कह रहे हैं, वैसा करो, लेकिन अगर यह कर देंगे, तो plane भारती है, सीमाओ के बाहर जाएगा, और 99% उस वक्त यही chances लग रहे थे, कि इसको यह पाकिस्तान में कहीं ले ज चला जाएगा, जिससे वो कुछ भी negotiation कर सकें, अब plane अमरित सर में था और इसे hijack हुए वे लगबाद 2 गंटे हो चुके थे, लेकिन अभी तक भारत सरकार की तरफ से कोई concrete action नहीं लिया गया, केंदे सरकार का एक crisis management group होता है, जिसकी आमतौर पर meeting बुलाई जाती है, जब को हवाई जाहाज लैंड हो चुका है, RAW और IB को ये जानकारी बहुत लेट दी गई थी, प्रदान मंत्री को भी ये जानकारी 7 बजे के आसपास दी जाती है, कि एक plane hijack हो चुका है और इस तरह का घटना करम चल रहा है, तब तक समझे कि ये plane अमरित सर में लैंड हो चुका है, और already वहाँ पर refuel करने का इंदजार किया जा रहा है, अब ये हवाई जाहाज लगबग एक गंटे तक अमरित सर एरपोर्ट पर खड़ा रहा, इस एक गंटे में, hijackers ये धमकी देते रहे बार बार, via the pilot, कि हम passengers को मारना शुरू कर देंगे, अगर आपने plane में fuel नहीं भरा लेकिन जो local authorities हैं, airport authority, Punjab police, वो refuel नहीं करना चाहरे थे, क्योंकि दिल्ली से उनको ये आदेश में दिया गया था, कि refueling मत करो, जितना हो सकता है, plane को delay किया जाए, लेकिन ये delay आप कितने लंबे समय तक कर पाओगे, situation बहुत tense होती है, finally, दिल्ली से order आता है कि refuel कर दो, ले उसके बाद ये commandos शायद plane के अंदर जाते, इस प्रकार का कुछ plan था, लेकिन हुआ ये कि एक truck जो runway को block करने के लिए बेजा जा जा ला था, एक tanker को runway पर खड़ा करना था, ताकि plane take off ना कर सके, वो truck काफी तेजी से चल रहा था, उसे आदेश दिया गया कि तुम धीरे चल अब ये जैसे ही take off होता है, तो plane अब Amritsar से निकल चुका है, लेकिन अब वो जाएगा कहाँ, nearest airport Lahore है, तो pilot कहता है कि हमारे पास pilot थे, by the way Captain Sharon, इन्होंने कहा कि हमारे पास fuel नहीं है, तो Ajakers ने कहा कि जहाँ land कर सकते हो, कर दो, उस वक्त तो ये भी लग रहा था कि शायद ये plane crash हो सकता है, क्योंकि इसको कोई land करने की permission नहीं देगा, Lahore airport ने फिर से मना कर दिया, कि हम permission नहीं देंगे land करने की, और अब रात हो चुकी थी, तो इन्होंने क्या करा, अपने runway की lights बंद कर दी, जितने भी navigational aids होते हैं, याद रखना कि ये सरदियों का समय था, North India में बहुत कोहरा होता है, तो वो बिना runway lights के land करना रात को impossible है, किसी भी pilot के लिए, तो ये सारे navigational aids और lights को बंद कर दिया गया, Lahore airport के द्वरा, ताकि ये plane land ना कर सके, तो जो pilot है, उनको एक lights या highway कुछ दिखा, तो उन्होंने वहाँ land करवाने की कोशिश करी, और वहाँ पर वो finally crash land ना हो जाए, इसी लिए पाकिस्तान ने इसको अपने airport पर land करने की अनुमती दे दी और 8 बच के 7 मिनिट पर ये plane, Lahore में land कर जाता है, जैसे ही हवाई जास land हुआ, पाकिस्तान की government भारत पर नराज हो गई, कि हमें तो ये plane चाहिए ही नहीं था, जबरदस्ती हमें इसे land करवाने के लिए यहाँ पर का गया है, भारत सरकार ने कहा कि चलो देखो अब land हो गया है, तो कोशिश करो कि यहाँ से take off ना कर जाए, तो again जो runway की lights है, उनको बंद कर दिया गया, और पाकिस्तान ने अपने special forces, commandos, plane को चारो तरफ से गेरने के लिए बेज दिये, इन्हों पाकिस्तान गवर्मेंट से डिमांड करी कि एक helicopter प्रोवाइड करा हो, ताकि मैं सीधा लाहर एरपोर्ट पे जा सकूँ, पाकिस्तान गवर्मेंट ने इस helicopter को प्रोवाइड कराने में बहुत देरी करा दी, और जब तक जी पार्ट सारती महाँ पर पहुँचे, तब तक वो हवाई जाहाज refuel किया जा चुका था, and it had taken off, पाकिस्तानी authorities ने plane को रोकने की कितनी sincere कोशिश करी या नहीं करी, इसको लेकर बहुती conflicting media reports हैं, जालातर media reports यह कहती हैं कि कोई sincere effort नहीं लिया गया था इस plane को रोकने का, पाकिस्तान wanted this plane out of its country as fast as possible, तो ये plane लाहर से take off करके नहीं दी, UAE ने साफ कहा कि तुम airbase पर जाकर, मिनाद airbase जो दुबाई से कुछी किलोमेटर की दूरी पर सित है, वहाँ पर land करो, तो इसे मिनाद airbase पर land किया गया और जब ये plane वहाँ पर touchdown होता है, तो कुछ घंटे वहाँ पर भी रुका था, इस बीच, पहले और एक मात पैसेंजर, जो इस पूरे hijack card में इनकी death हुई थी, रूपिन कट्याल, इनकी body tarmac पर fake दी जाती है, बाद में जब passengers छोड़े गए थे, उन्होंने बताया कि रूपिन कट्याल को hijackers ने चाकूं से गोद के मार दिया था, और इनकी हत्या अमरित सर से take off करने के बाद ही हो ग सकती थी कि negotiation किये जाएं और इस हवाईजास को take off करने ना दिया जाएं, लेकिन Indian government और Indian ambassador को इस airbase के अंदर भी नहीं जाने दिया गया, Indian ambassador ने बहुत कोशिश करी लेकिन उन्हें इस airbase में जाने की अनुमती नहीं दिये, UAE government ने, UAE और USA के relations उस समय बहुत अच्छे थे, भा यहां पर भारत की तरफ से बहुत बड़ा diplomatic failure यह होता है कि हम दोवाई government पर, UAE की सरकार पर बिल्कुल pressure नहीं बना पाए, एक मात्र positive development यहां पर यह होता है कि 27 बुडे और बिमार passengers को इन hijackers ने जाने दिया क्यूंकि UAE की government अपने स्थर पर इन से negotiation कर रही थी, of course भारत सरक सरकार ने भी कहा होगा, लेकिन directly Indian government यहां पर negotiations में involved नहीं थी, तो 27 passengers को अब हवाई जाहस से नीचे उतार दिया जाता है, और उसके बाद यह हवाई जाहस फिर से take off कर जाता है, again इसे रोकने की कोई कोशिश नहीं करी जाती है, और इस बार दुबाई से take off करने के बाद यह प्लेन सीधा रुख करता है अफगानिस्तान की तरफ का, अब भारत सरकार को समझ में आने लग गया था कि ultimately hijackers का target day one पर पहुँचना कहां पर था, तालिबान ruled अफगानिस्तान में, तो अब याद रखिए कि 25 December का दिन आ चुका है, और अब यह प्लेन पहुँच चुका ह कंदहार, कंदहार एरपोर्ट पर यह land होता है और अगले 6 दिन यह वहीं पर खड़ा रहेगा, till 31st December, तो देखे कंदहार में land करते ही, तालिबान authorities जो है, उन्होंने भारत सरकार को यह कहा कि हम mediate करेंगे, जो भी negotiation करना है, इनसे बातचीत करनी है hijacker से, we will do it, याद सरकार मानते हो, याद रखना एक दूसरी सरकार थी, जिसको recognition दे रखा था भारत ने, वो exile वाली government थी, उसका control ही नहीं था अफगानिस्तान में, तो भारत तो उसको recognize करता था, ऐसे में अब तालिबान के साथ भारत को deal करना पड़ा, तो भारत ने अपने इसलामाबाद experience of talking to Taliban, अब Taliban की जो regime है, वो क्या ही सरकार थी, उसमें लड़ाई लड़ने वाले लोग मंत्री बने बैठे थे, जिन्रों ने अपने जीवन में कभी एक कोई diplomatic बात नहीं करी, ऐसे लोग यहाँ पर, बंदूगधरी लोग, जो 4-5 साल पहले Soviet से लड़ रहे थे, वही लोग मंत्री बन चुके थे, विदेश मंत्री, civil aviation मंत्री, और ऐसे लोगों से बात करना भारत के लिए बहुत ही problematic था, तो negotiating process जो है, यह बहुत मुश्किल हो गया था, क्योंकि ना तो भारत को पता था कि Taliban actually में किस तरफ है, क्या वो hijackers के साथ मिले हुए हैं, क्या वो पाकिस्ता को चारों तरफ से घेर लिया, runway के around, तो यह बहुत ही famous photograph है उस समय का, जिसमें यह Taliban fighters Toyota trucks में बैट कर इस हवाई-जाहस की तरफ जा रहे हैं, तो यहाँ पर अब क्या होता है, कि यह plane ना तो take off कर सकता है, क्योंकि चारों तरफ से घिरा हुआ था, और ना ही भारत के army commandos, अग किसी को injure ना कर दे, अब वो पता नहीं, बाहर से खड़े-खड़े कैसे हवाई-जाहस के अंदर किसी को मानने से रोकते, that is beyond me, खेर officially Taliban ने उस समय यही का, और ज्यादा तर लोगों का यही मानना था, कि Indian military operation को रोकने के लिए, इस प्रकार से Taliban ने अपने लड़ाकों को plane के रास्ता नहीं मिलना चाहिए, अब यह plane land हो चुका है, तो hostages को छुडवा दें, जैसे भी हो, जो भी इनकी demands है, उनको पूरी कर दिया जाए, और यह hostages को फिर छुडवा कर, hijackers को arrest करें, या फिर उनको मार गिरा है, इस तरह का भारत का plan बन रहा था, लेकिन सबसे बड़ तो हमें नहीं पता था कि यह क्या करना चाहते है, जैसे कि 9-11 में आपने दिखा की plane hijack करके उसको building में crash करवा दिया, क्या उस तरह का कुछ करना चाहते थे, क्या यह plane को bomb blast से उड़ाना चाहते थे, सिर्फ मासूम जिंदियों को खत्म करना चाहते थे, या फिर सारे hostages को ए passengers की हालत काफी खराब हो गई, आप याद रखना कि यह flight सिर्फ 2 घंटे की flight थी, तो इसमें खाना पीना भी उतना ही था, toilets में पानी भी उतना ही था, everything had stopped working, कंदहार में, जहां पर यह plane runway पर खड़ा था, वहाँ पर temperature minus 30 पहुंच जाता है, December का महीना है, कंदहार में सर्दिय minus 25 degree के temperature की रात होती है वहाँ पर, तो ऐसे में plane को continuously चालू रखा जा रहा था, वरना उसका heating system काम करना बंद कर देगा, तो वो air conditioning का जो system है, वो चालू रखने के लिए plane चालू रखना होता है, उसे बार-बार refuel करना पड़ता है, तो passengers की हालत बहुत खराब हो चुगी थी, पहली शर्त, इन hijackers के आतंगवादियों के, जो दूसरे भाई बंदू आतंगवादी थे, जो भारती जेलों में बनते, उनको रहा किया जाए, शुरुवात हुई थी, 100 से, 100 आतंगवादियों की demand इन्हों ने करी थी, बाद में 36 पर आ गए थे, और दूसरी बड़ी demand थी कि इनको 200 million dollar चाहिए थे, पैसे चाहिए थे इने, और तीसरी demand ये थी, कि एक कोई मृत आतंगवादी था, उसकी कबरती शीनगर में उसे दफनाया गया था, तो वहां से उसको exhume करके हमको सौपा जाया, नहीं कि उसकी dead body हमें सौपी जाया, तो एक dead body, 100 जिन्दा आतंगव से उनके मताबिक, ग्रह मंत्री लाल कृष्णा अडवानी जो हैं, वो आतंगवादियों को रिहा करने के बिल्कुल खिलाफ थे, क्योंकि उनको लगता था कि इससे सरकार कमजोड नजर आएगी, 1989 में, जो ततकालीन National Front Government भी उसने भी यही किया था, और तब भी सरकार की बह और ये 160 पैसेंजर जो हैं, इनकी जान जादा कीमती है, बजाए, टर्रिस्ट के, 27 डिसंबर को भारत सरकार ने अपने सीनियर ब्यूरोक्राट्स को महाँ पर नेगोशियेशन के लिए बेजा, इस टीम में विवेक काट्जू, जो की Home Ministry के Joint Secretary थे, वो बेजे गए, Additional Director of Intelligence Bureau, Ajit अभी ये NSA हैं, उस समय Additional Director थे, Intelligence Bureau के, वो शामिल थे, SDCI जैसे, और Senior Officers थे इसमें, अब इस टीम ने जाकर पहले तालिबान की सरकार से बातचीत करी कि देखो, हमें एक Special Operation करने दो, हम यहाँ पर अपने Commandos को बेजेंगे, और इन सब Passengers को छोड़ा देंगे, थोड़ा बहुत Special Forces का इस्तमाल करके, इसको आजाद करा दो, प्लेइन को, लेकिन Taliban ने साफ मना कर दिया कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, तो अब भारत सरकार के सामने Option काफी Limited थे, दूसरी और Taliban के जो Officials हैं, वो अखबारों को, या फिर भारती Negotiators को यह कह रहे थे, कि हमें Hijackers से कोई ले Demand को मान लेते हैं, तो जैसे ही इनकी Demand पूरी होती है, प्लेन से नीचे उतर कर आएंगे, और Taliban की सरकार इनको कम से कम Arrest तो करी लेगी, कंदार Airport से भाग कर यह जाएंगे कैसे और कहां, तो भारत सरकार को यह आश्वासन एक तरह से दे दिया गया Taliban की तरफ से, कि हाँ ठी नहीं, थोड़े से कम कर लो, सो आतंगवादी तो हम नहीं छोड़ेंगे, दिरे दिरे बात 36 पर आती है, उसके बाद यह पैसे वाला क्लॉस हटा दिया गया, ultimately तीन आतंगवादियों को छोडने पर सहमती बन जाती है, अब अगली प्रॉब्लम यह दी कि यह सारे आतंगव जिन पर सहमती होई थी, उनमें से दो तो पाकिस्तानी मूल के थे, देवर पाकिस्तानी सिटिजन्स और एक आदमी जो था, वो कश्मीर का था, तो फारुक अब्दुला ने कहा कि इन दोनों को फिर भी जाने दे सकते है, लेकिन यह कश्मीर वाले को तो मैं नहीं उनमें सबसे फेमस नाम है, मौलाना मसूद अजर, फेमस या इन फेमस जो आप कहना चाहो, कहलो, मौलाना मसूद अजर को भारत ने 95 में अरेस्ट किया था, कश्मीर में अरेस्ट किया था, he was a पाकिस्तानी सिटिजन, तो यह भारत में आकर यहां पर आतनवाद को बढ़ा जाना चाहता था, तो इसको यह आरेस्ट कर लिया था, 4-5 साल से जेल में था, तो आगे चलकर इसने जैशे मोहमत की स्थापना करी, और अगले ही साल भारत की पार्लेमेंट पर जो हमला किया था, उसके बीछे जैशे मोहमत का हाथ था, 2008 में जो मुंबई में हमले किये गए जैशे मोहमत ने करवाए थे, 2016 में पठान कोड पर जो एर बेस पर हमला हुआ था, आर्मी बेस पर हमला हुआ था, वो भी जैशे मोहमत का था, 2019 में जो पुलवामा का हमला हुआ था, वो भी जैशे मोहमत, तो कुल मिलाकर मौलाना मसूद हजर को छोड़ना भारत के लिए बहुत बड़ी मिस्टेक साबित हुई और इस व्यक्ती ने बहुत सारे attacks करा है आज भी मसूद अजर पाकिस्तान में खुले आम रह रहा है हाला कि ये United Nations की आतंगवादियों की लिस्ट में है और पाकिस्तान पर अपना बड़ा संगठन चला रहा है आराम से जैशे मोहमत को चला रहा है दूसरा आतंगवादी एहमद उमार साहीद शेक साहीद शेक जो है इसको भी 94 में भारत में अरेस्ट किया गया था और जब इसे बाद में छोड़ा गया तो he was involved in the killing of Daniel Pearl Daniel Pearl एक American journalist था उसको kidnap करके बाद में उसकी हत्यागर दी गए थी camera recording उसकी release कर दी थी it was a very big deal back in 2002 तो बाद में पाकिस्तान ने इसको arrest किया because of US pressure वरना पाकिस्तान कभी arrest नहीं करता लेकिन American journalist था Daniel Pearl इसे लिए इसको arrest किया गया and jail में डाल दिया गया मुश्ताक एहमद जरगर was the third person he was a कश्मीरी ये कश्मीरी origin का व्यक्ती था और आज भी ये खुले आम घुम रहा है he is active in training Islamic militants in Pakistan occupied जम्मू कश्मीर और आज 20 साल बाद भी मुश्ताक जरगर काफी active है अब ये तीनों आतंगवादी जो हैं इनको personally भारत के विदेश मंत्री जस्वन सिंग एक special हवाई जाहाज में दिल्ली से कंधार लेकर गए थे अब ये एक बहुत ही unique decision था क्योंके generally इस तरह के negotiations में ministers शामिल नहीं होते यानि कि देखो इसको कोई senior bureaucraty या फिर कोई army या paramilitary के officers भी ले जा सकते थे of course security के लिए दूसरे officers थे लेकिन एक मंत्री का वहाँ पर जाना अश्चेर जनक था इसके कारण वाजपाई सरकार को criticize भी किया गया जस्वन सिंग को personally criticize किया गया कई लोगों ने कहा कि जस्वन सिंग के कारण या आतंगवादी महा दिये जा रहे है well technically it was a cabinet decision एक मंत्री कभी भी इस तरह का decision ले नहीं सकता तो जस्वन सिंग personally महाँ पर क्यों बेजे गए थे तो जस्वन सिंग ने बाद में अपनी biography में लिखा था कि देखो एक ऐसा आदमी वहाँ पर भेजना जरूरी था जो तुरंत on the spot निर्णे ले सके मान लोगी negotiations में कुछ problem आ गई आतंगवादी अपनी demand change कर दें इनको transfer करते समय कुछ दिक्कत आ जाए तो on the spot निर्णे लेने के लिए एक senior व्यक्ती का महाँ पर होना जरूरी था तो प्रदान मंत्री अटल बहरी वाजपाई ने जस्वन सिंग को ये जम्मेदारी दी ये काफी close बताया जाते थे PM वाजपाई के और इसलिए इनको बेजा गया और उसे कभी भी publicly acknowledge नहीं किया है तो इसलिए मंत्री को बेजा गया था which I don't agree with personally क्योंकि ऐसा क्या है पैसा दिया है तो मंत्री को बेजना कोई जरूरी नहीं होता है तो पैसा तो कोई भी दे सकता है it's just a bag उसकी को तो देना होता है जस्वन सिंग का plane जब कंधार में land होता है तो उसके बाद और कई dramatic scenes होते हैं जैसे कि इस plane से आतंगवादियों को तो नीचे उतार दिया गया लेकिन भारती officials को नीचे उतरने नहीं दिया जाता है आदे गंटे तक तो यहाँ पर अब थोड़े से surprising और dramatic यह जो घटनागरम होता है तब भारत को समझ में आजाता है इस first troops से कि यह पूरा ISI का किया कराया काम है पाकिस्तान के हस्तक शेप का सबसे बड़ा सबूत यह था कि मसूद अजर और सहीद शेख के घरवालों को पाकिस्तान से कंधार लाया गया था उनको identify करने के लिए कि कहीं भारत सरकार किसी और को ना थमा दे आतंगवादी कहकर कि यह मसूद अजर है और किसी और को वहाँ पे हमें ना दे दिया जाए तो उनके घरवालों को महा लाय गया था शिनाक्त करने के लिए कि हाँ यह मसूद अजर ही तो है ना क्योंकि 5-6 साल हो गए ते जेल में रहते हुए तो यह पूरी शिनाक्त होती है उसके बाद भरती ऑफिसर्स को नीचे उतरने दिया जाता है और यह जो सारे टर्रिस्ट हैं इनको फ्रीली बाहर निकलने दिया गया तालिबान ने इनको अरेस्ट नहीं किया जैसे ही हाईजाइकर्स को यह खबर मिलती है कि यह रत्रियों के प्लेन से बाहर निकलने के बाद जब हाईजाइकर्स बाहर आते हैं तो भारत सरगार को भी यहाँ पर यह उमीद थी कि इन्हें तालिबान अरेस्ट कर लेगा लेकिन तालिबान ने इनको एक गाड़ी मोहिया कराई और उस गाड़ी में बैट कर यह कंधार ए तालिबान के एक ओफिसर को भी अपने साथ बिढालिया कि मान लो तालिबान अगर पलड जाय तो एस सिक्यूरिटी एक तालिबान के अफसर को भी यह बॉर्डर तक अपने साथ ले गए थे पांचो आतंगवादी जो हैं बाद में उनकी शिनाक्त करी गई तो पता चला प गटना करम सब कुछ 31 डिसंबर को हुआ था और पाकिस्तान सरकार ने क्या कहा कि जैसे ही आतंगवादी पाकिस्तान में एंटर होंगे हम इनको अरेस्ट कर लेंगे लेकिन फिर अगले दिन ये स्टेटमेंट आता है कि ये कौन से बॉर्डर क्रॉसिंग से एंटर हुए हमे कि 179 जो हैं वो सुरक्षिद वापिस आ गए हां कही लोगों को चोट लगी थी 15-16 hospitalized भी हुए थे बट स्टिल 179 of them came back alive तो भारत सरकार ने प्रधान मंत्री अटल वियारी वाजपाई ने उस समय दुनिया को मीडिया को यही कहा कि देखे भारत की नजर से ये एक successful operation था हमने तीन आतंगवादियों को रिहा करके 180 नागरिगों की जान बचा लिए है हमारे so that is a win लेकिन आज दिन तक भारत सरकार और भारत सरकार के मंत्री प्रधान मंत्री senior officials सब की आलोचना करी जाती है everybody is criticized कि भारत का जो response है Indian government का जो response है वो बहुत ही बुरा था it was slow और हमने आतंग लोगों की हत्या कर दी है पिछले 20 सालों में तो यह एक reason दिया जाता है अब मैं आप लोगों से एक question पूछता हूँ मानलो आप से एक question ethics में पूछ लिया जाता है कि आप ऐसी situation में क्या करते let's say you were a senior official or a negotiator or you are the minister in charge of negotiation what would you have done आप क्या करते comment में मुझे बताईएगा कि उस सम आतंगवादी सरकार या फिर एक rogue government से क्या भारत सरकार को रिष्टे रखने चाहिए क्योंकि कल को ऐसी कोई घटना फिर से हो जाए तो हमें फिर से तालिबान की help की जरूत पड़ेगी लेकिन क्या इस कारण से should we talk to तालिबान, should we have diplomatic relations with तालिबान इस बारे में भी आपका क् hijacking कानून जरूर है, 1982 में भी था लेकिन वो बहुत ही कमजोर कानून था, 2016 में मोधी सरकार ने फिर से एक नया कानून बनाया, anti hijacking act तो इसमें मौत की सजा है, अगर आप कोई भी plane hijack कर लेते हो, चाहिए आप किसी को कोई नुकसान भी ना पहुंचाओ, लेकिन अगर आपन प्रिंट हैं, तो याद रखे हैं कि India के best educators on academy platform पर live पढ़ाते हैं, अगर आप इनसे live पढ़ना चाते हैं, special classes होती है, they are free, no charges have to be paid in classes को आप attend कर सकते हैं, अगर कहीं पर भी कोई unlock code मांगा जाता है, just use my name Mahipal as a code, you can unlock all the free initiatives, लेकिन अगर आप एक time table के साथ fixed schedule के अनुसार पढ mentioned है, लेकिन याद रखे, जो भी subscription आप लें, उसमें आपको 10% discount मिल जाएगा, अगर आप Mahipal code, referral code use करते हैं, तो 1 year, 2 year, 3 year subscriptions are available, iconic और प्लस दोनों में, optional की तयारी के लिए भी courses available हैं, लेकिन अभी हमने एक special 5 in 1 offer चालू कर रखा है, जिसमें optional और GS का, जो combined course है, वो आपको 49, 9,680 रूपीज में available होगा, for 1 year, और इसमें ना केवल classes, बल्के आपको test series भी मिल जाएंगी, printed GS की किताबें भी मिल जाएंगी, और ये price आपको तभी मिलेगा, when you are using this referral code, otherwise ये 55,000 का होगा, so don't forget to use that code, अब यहाँ पर आपको 2 महीने का एक नया subscription plan भी देखने को मिलेगा, तो जो prelims 2021 के तयारी कर रहे हैं, उनके लिए हमने ये launch किया है, आप इस course को avail करके, for 13,500 रुपीज, आप मेरे जो upcoming plus courses हैं, जो मेरा भी ongoing plus course है, medieval history का, उसको भी join कर सकते हैं, so remember, if you are preparing for 2021, कोई subject कमजोर रह गया है, तो इस course को join कर लीजिए, हर Wednesday को नए batches बनते हैं, तो जो batches नए बनते हैं, आप उनको join करके, अपनी तयारी को start कर सकते हैं, तीन free test series है हमारी, और इन test series में अच्छा score करोगे, तो ही combat में बढ़िया rank आएगी, combat में बढ़िया rank आएगी, तो आप scholarships avail कर सकते हैं, free of cost आपको ये courses available हो जाएंगे, रहीवार को 11 बजे combat होता है, unlock code would be this, so enroll now for combat, link is in the description, and first comment, thank you very much, have a great day.